अंग्रेजों ने हमको उल्टा फसा दिया ग्यान आधारित हिंदुस्तान को डिगरी में फसा दिया अब हम किसी की भी परिक्षा लेते हैं तो भई तुम्हारे पास डिगरी क्या है डिगरी कोई महत्तुकी नहीं होती है चरक रिशी की क्या डिगरी थी शुश्रुत रिशी क दुनिया मानती है कि प्लूटोग्रेन है सूरिकीदूरी प्रत्वी से कितनी है यह आज बोलते है नौभी शताद्वी में तो हिंदूस्तानियों को मालूम था कि सूर्य और प्रत्वी कितनी है तो यह जितनी महान भातें करने वाले लोग इनके पास किसी के पास डिगरी नहीं थी ग्यान था, ग्यान उंचा होता है डिगरी नहीं होती तो हम वही ग्यान आधारित सिक्षा और अविद्या लाना चाहते हैं